दोस्तों, BrahMos missile को इंडिया और रशिया के joint venture के एक बहुत बड़े सक्सेस के रूप में देखा जाता है और BrahMos missile के ऊपर सक्सेस मिलने के बाद उसके extended range, air launch version, hypersonic version और मिनी BrahMos के ऊपर भी काम किया जा रहा है। और अब खबर ये है कि अब BrahMos Aerospace के द्वारा BrahMos मिसाइलों के अपकमिंग वर्जन मतलब BrahMos-NG या फिर BrahMos next generation मिसाइलों को Uttar Pradesh में बनाया जाएगा। दोस्तों, रिपोर्टों के मुताबिक Uttar Pradesh में बनने वाले Defence Corridor को एक बहुत बड़ा सक्सेस मिलने जा रहा है, क्योंकि BrahMos Aerospace करीबन 300 करोड़ रुपए के लागत से Uttar Pradesh के Defence Corridor में एक नया मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज को निर्माण करना चाहता है, ताकि यहाँ पे नेक्स्ट जनरेशन के state of the art BrahMos मिसाइलों का निर्माण किया जा सके। और इसके लिए BrahMos Aerospace करीबन 200 एकड़ के जमीन को भी लेना चाहता है, ताकि यहाँ पे फैसिलिटी का निर्माण किया जा सके। दोस्तों, रिपोर्टों के मुताबिक BrahMos Aerospace के CEO Sudhir Kumar Mishra के तरफ से Uttar Pradesh expressway industrial development authority और Uttar Pradesh के Additional Chief Secretary Avanish Awasthi को 24 तारीख के दिन एक चिट्ठी लिखा गया है, जहां पे Uttar Pradesh में बनने वाले Defence Corridor में 200 एकड़ के जमीन को मांगा गया, ताकि इस कॉरिडोर में BrahMos Aerospace के तरफ से भी अपने एक state of the art facility का निर्माण किया जा सके। जबकि दोस्तों, इसके अलावा BrahMos Aerospace के एक डेलीगेशन भी उसी दिन मतलब 24 August के दिन Uttar Pradesh के Chief Minister Yogi Adityanath से भी मिले। दोस्तों, ये जो BrahMos Aerospace है ये असल में इंडिया और रशिया का एक joint venture है, जिनके द्वारा BrahMos missile मतलब दुनिया के फास्टेस्ट क्रूज मिसाइलों की मैन्युफैक्चरिंग किया जाता है। फिलहाल ये BrahMos missile इंडिया के DRDO और रशिया के एनपीओ का एक joint venture है और जॉइंट रिसर्च एंड डेवलपमेंट के नतीजे के स्वरूप इस सक्सेस मिसाइल को तैयार किया गया। दोस्तों, माना जा रहा है कि Uttar Pradesh में बनने वाले Defence Corridor में अगर इस मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी का निर्माण किया जाता है तो ये करीबन Uttar Pradesh में 300 करोड़ रुपए के एक इन्वेस्टमेंट लाएगा। साथ में इससे डायरेक्टली 500 इंजीनियर और टेक्निकल लोगों के डायरेक्ट जॉब मिलने का भी संभावनाएं हैं। जबकि इसके अलावा माना जा रहा है कि कम से कम 5000 लोगों को इससे इनडायरेक्टली एम्प्लॉयमेंट मिलेगा और कम से कम 10,000 लोग प्रोडक्शन सेंटर की वजह से अलग अलग तरीके से काम पा सकेंगे। इकोनॉमिक्स टाइम्स के रिपोर्ट के मुताबिक डॉक्टर Sudhir Kumar Mishra के तरफ से जानकारी दिया गया है कि जमीन एलोकेट होने के 3 महीने के अंदर ही इसके सिविल कंस्ट्रक्शन का काम शुरू कर दिया जाएगा। जबकि उनका ये भी कहना था कि Chief Minister Yogi Adityanath के तरफ से उन्हें project को लेकर संपूर्ण समर्थन देने का बात भी कहा गया है। दोस्तों, जबकि खबर ये भी है कि इस फैसिलिटी में खाली BrahMos मिसाइलों के मैन्युफैक्चरिंग या BrahMos मिसाइलों को असेंबल नहीं किया जाएगा, बल्कि यहाँ पे रिसर्च और डेवलपमेंट का भी काम किया जाएगा, ताकि BrahMos Aerospace के फ्यूचर प्रोजेक्टों को भी यहाँ से तेजी मिल सके। इवन ये भी खबर है कि ऐसे फैसिलिटीज का इस्तेमाल करते हुए BrahMos Aerospace आने वाले 3 सालों के अंदर कम से कम 100 मिसाइलों को निर्माण करना चाहता है। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के तरफ से जब से भारत के अलग अलग क्षेत्र में Defence Corridor निर्माण करने का बात उठाया गया और साथ में भारत को डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग में आत्मनिर्भर बनाने का बात उठाया गया, तब से कई सारे प्रदेश के गवर्नमेंटों के द्वारा भी इस संकल्प को आगे बढ़ाने के लिए कई सारे कंपनियों के साथ बातचीत किया जा रहा है।
इवन भारत के कई सारे कंपनी अब इस मौके को देखते हुए अपने रिसर्च एंड डेवलपमेंट की क्षमता को भी मजबूत कर रहा है और साथ में एक के बाद एक नए हथियारों के कॉन्सेप्ट को लेके आगे आ रहा है। दोस्तों, ऐसे प्रोजेक्टों की वजह से हमें आने वाले समय में जहाँ पे इंडिजीनियस हथियारों के भरमार देखने को मिलेगा तो वहीं पे भारत को एक डिफेंस इक्विपमेंट इंपोर्टर से एक्सपोर्टर के रूप में तब्दील करने का भी मौका मिलेगा। दोस्तों, इसके अलावा खबर ये भी है कि Uttar Pradesh में लखनऊ, कानपुर, चित्रकूट, झांसी, आगरा और अलीगढ़ जैसे जगहों में भी Defence Corridor बनाया जा सकता है, जबकि इसके बारे में विदेशी कंपनियों के इंटरेस्ट को भी 2020 में लखनऊ में आयोजित डिफेंस एक्सपो के दरमियान देखने को मिला था। डिफेंस एक्सपो 2020 में कई सारे फॉरेन और डोमेस्टिक कंपनियों के द्वारा भारत के ऐसे डिफेंस कॉरिडोरों में इन्वेस्ट करने के लिए करीबन पचास हजार करोड़ रुपए के मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग के ऊपर भी हस्ताक्षर किया गया था। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।